हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे से होंगे। We are queer में आप सुन रहे हैं नीले की आवाज़ में एक खूबसूरत समलैंगिक कहानी जो कि हमें जय ने भेजा है गुजरात से, और आप सुन रहे हैं लंबी रात के बाद सवेरे कहानी का आखिरी एपिसोड। ये कहानी बहुत ही उतार चढ़ाव भरी रही है और बहुत ही खूबसूरत कहानी है जय की, और उन्होंने ये स्टोरी हमें भेजी थी। I hope आपको पसंद आ रही होगी। और सच कहूँ तो हर किसी को ये कहानी सुननी चाहिए, क्योंकि इस कहानी में काफ़ी कुछ है जिससे आप सीख ले सकते हैं अपने जीवन में। आपको बता दें कि ये सच्ची कहानी है जो जय की है। तो चलिए ज़्यादा देरी नहीं करते, और हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस कहानी के बाकी के एपिसोड को सुनने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी हम लिंक प्रोवाइड करा देंगे। तो चलिए और ज़्यादा देरी नहीं करते, कहानी की ओर बढ़ते हैं। मैंने कबीर से पूछा कि ये क्या बोल रहे हो? कबीर ने कहा कि मैं देखना चाहता था कि कौन मुझे रिप्लाई देता है। मैंने कहा कि ये क्या बात हुई? कबीर ने कहा कि मुझे देव को भूलने में थोड़ा समय तो लगेगा ना, क्या तुम मुझे थोड़ा टाइम दोगे देव को भुलाने में? मैंने कहा कि आप ले लो टाइम, मगर याद रखना अगर आपको देव पसंद है तो उसके साथ ही रहो, मुझे बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप कसमकस में रहो। हर किसी को प्यार नसीब नहीं होता। अगर वो भी आपको पसंद करता है और आप उसे पसंद करते हैं तो आप साथ में जा सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। कबीर ने बोला कि मुझे तुमसे प्यार है, मैं देव को भूलने के लिए थोड़ा टाइम ही बस चाहता हूँ। मैंने कहा ठीक है, ले लो टाइम, कोई बात नहीं, और मैंने उस बात को जाने दिया। अब कुछ दिनों बाद सुबह सुबह एक फेक आईडी से डायरेक्ट रिलेशनशिप का ऑफर आता है मुझे। अब मैं शॉक्ड था कि ना तो मैं इसे जानता हूँ ना पहचानता हूँ, और कौन है जो फेक आईडी बना करके मुझे रिलेशनशिप के लिए पूछ रहा है। मुझे डाउट हुआ कि हो ना हो ये मेरा पार्टनर कबीर ही होगा, फेक आईडी वाला, और वो मेरे प्यार का इम्तिहान ले रहा है, टेस्ट ले रहा है। मैंने कहा ठीक है, मैं भी सिंगल हूँ, मुझे भी रिलेशनशिप में आना है। उस फेक आईडी के साथ मैंने ये सोच करके बात की कि हो ना हो ये कोई अपना है। फिर मैंने नोटिस किया कि मेरे मैसेजेस के बहुत जल्दी जल्दी रिप्लाई आ रहे हैं और वो बहुत इंटरेस्टेड है और बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं। तब मुझे लगा कि नहीं नहीं, ये कबीर नहीं हो सकता, पक्का ये कोई दूसरा लड़का है जो मेरे साथ मस्ती मजाक कर रहा है। मैंने उसे कहा सॉरी, मैं किसी और के साथ कमिटेड हूँ और मैं उसके साथ खुश भी हूँ। मैंने फिर तुरंत कबीर को कॉल किया और पूछा कि आप मुझसे फेक आईडी से बातें कर रहे थे? कबीर ने बोला कि नहीं, क्यों, क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम है क्या? मैंने फिर कबीर को सारी बातें बताई और कबीर ने कहा कि कोई बात नहीं, तुम मुझे वो आईडी दे दो, मैं देख लेता हूँ कि कौन है ये।
मैंने फिर कबीर को वो आईडी दी। फिर मैंने सोचा कि देव की तो आईडी नहीं थी ये, कहीं देव को मेरा और कबीर का रिलेशनशिप मंजूर नहीं, ऐसा तो हो नहीं सकता। मुझे डाउट होने लगा कि कहीं देव को भी कबीर के लिए फीलिंग्स तो नहीं है। तभी थोड़ी देर बाद कबीर का कॉल आया और वो बोला कि तुमने जो फेक आईडी वाले को चैट की थी उसका स्क्रीनशॉट भेजो मुझे। मैंने पूछा क्या हो गया, कुछ पता चला क्या उस आईडी वाले का? कबीर ने कहा कि आप पहले स्क्रीनशॉट भेजो मुझे चैट का। मैंने सारी चैट का स्क्रीनशॉट कबीर को भेज दिया। तब कबीर ने कॉल करके बोला कि थोड़ी देर में मेरा लंच ब्रेक है, तुम आके मिलो मुझसे। और इतना कहकर कॉल कट कर दिया। मैंने सोचा कि क्या हो गया है, मुझसे कोई गलती हो गई क्या? फिर मैं कबीर जहाँ पर जॉब करता था वहीं जाके कबीर के आने का इंतज़ार करने लगा। मैं घबराया हुआ था कि ऐसी क्या गलती हो गई मुझे कि यहाँ बुलाया उसने। फिर कबीर आया और मुझसे सारी चैट दिखाने को बोला। मैंने अपना फ़ोन कबीर को दे दिया। तब कबीर ने कहा कि जगदीश को किसी ने तुम्हारे स्क्रीनशॉट्स दिए हैं। जगदीश ने सुबह कुछ स्क्रीनशॉट मुझे भेजे जो तुम्हारी आईडी के चैट्स थे। ये सुन के मैं बहुत गर्म हो गया गुस्से से और बोला कि जगदीश ने मुझसे बात की थी फेक आईडी से। तब कबीर ने कहा कि जगदीश ने नहीं की थी बात, फेक आईडी से जगदीश को किसी ने बात करके ये सारी स्क्रीनशॉट दे दी है। अब कबीर यहाँ पे जगदीश को बचाने की कोशिश कर रहे थे। माजरा क्या था मुझे अब तक पता नहीं। कबीर ने बताया कि जगदीश ने उसे मैसेज किया और बोला कि ये देख, तेरा प्यार किसी और से कैसी कैसी बातें करता है, तेरे साथ रिलेशनशिप में होते हुए भी किसी और को सिंगल बताता है। सच बताऊं तो नीले सर, उस वक्त मुझे फंसाया जा रहा था ताकि कबीर को मुझ पे शक हो और हमारा रिलेशनशिप टूट जाए। जगदीश ने बस कुछ ही स्क्रीनशॉट्स भेजे थे, जैसे कि फेक आईडी वाला लड़का मुझे प्रपोज करता है, मैं उसका प्रपोजल एक्सेप्ट करता हूँ। ये सब स्क्रीनशॉट भेजे थे कबीर को, मगर लास्ट में मैंने जो मैसेजेस किए थे वो सब नहीं भेजे थे, जहां मैंने फेक आईडी वाले को कहा था कि मैं कमिटेड हूँ, किसी के साथ रिलेशनशिप में हूँ और मैं बहुत खुश हूँ। कबीर ने मुझ पे कोई उंगली नहीं उठाई थी उस वक्त, क्योंकि मैंने कबीर को सारी सच्चाई कॉल पे बता दी थी और स्क्रीनशॉट्स भी भेजे थे। कबीर को पता था कि मैंने क्या बातें की और क्या बात नहीं बोली। उस दिन के बाद से सच कहूँ तो हमारा रिश्ता ख़राब होने के बजाय थोड़ा ज़्यादा गहरा हो गया था, क्योंकि कबीर ने मुझे विश्वास मुझ पर विश्वास दिखाया था और मुझे अच्छा लगा कि मेरा पार्टनर मुझे समझता है। अब ये फेक आईडी वाली पूरी जानकारी मुझे जाननी ही थी कि आखिर कौन था ये, कौन हो सकता है ये लड़का जिसे हमारे रिलेशनशिप से प्रॉब्लम है।
मैं कबीर से जब जब मिलता मैं उससे पूछता कि कुछ पता चला फेक आईडी वाले बंदे का, कौन था आखिर वो? पर कबीर कुछ भी नहीं बताता, जबकि कबीर को सब कुछ पता चल गया था। फिर दो तीन दिन तक मेरे यूं ही पूछने के बाद जब मैंने पूछना बंद कर दिया तब खुद ही कबीर ने मुझे सच बताया। उसने कहा कि एक बात बोलूं? मैंने कहा जी बोलिए। कबीर ने कहा कि जिस फेक आईडी वाले को तुम ढूंढ रहे थे ना, वो मिल गया है। मैंने कहा कौन है वो जो हमारा रिश्ता तोड़वाना चाहता था? कबीर ने कहा कि जगदीश और उसका एक दोस्त था जिसने ये सब कुछ किया। मैं बहुत गुस्से में आ गया और जगदीश को बहुत गालियां देने लगा, पर कबीर ने मुझसे कहा कि पहले मेरी पूरी बात तो सुन लो। जगदीश ने इसलिए ऐसा किया क्योंकि जब जगदीश और देव आपस में बातें कर रहे थे तो देव बातों बातों में रो पड़ा था और बातें मेरी और उसके लिए हो रही थी, मतलब कबीर और देव के बीच की बातें, और देव रो गया था। अब उसके रोने के बाद उसने कॉल कट करके रोता हुआ चला गया। तब जगदीश को लगा कि देव का प्यार कबीर के लिए सच्चा है और जय यानी कि मैं कबीर और देव के बीच में आ गया हूँ, इसलिए मुझे कबीर से दूर करने के लिए जगदीश ने फेक आईडी बनाकर मुझसे चैट की और सारे स्क्रीनशॉट्स कबीर को भेज दिए ताकि हम दोनों के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो। मैंने कहा कि आपको सब पता था तो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? कबीर ने कहा कि मुझे लगा कि आपको बुरा लगेगा जय, इसलिए अब तक नहीं बताया। क्या हम दोनों ये सब भूल के नई शुरुआत कर सकते हैं? मैंने जगदीश से भी रिश्ता तोड़ दिया है और देव से भी रिश्ता तोड़ दिया है। अब मैं सिर्फ तुम्हारा होके रहना चाहता हूँ। अब ये सब सुन के मेरा गुस्सा शांत हो गया क्योंकि कबीर को फाइनली मेरे साथ ही रहना है। उसने ये भी कहा कि उसे किसी से मतलब नहीं, सिर्फ मुझसे मतलब है। और मैं सब कुछ भूल गया और एक नई शुरुआत करने के लिए रेडी हुआ। अब कबीर मुझसे पागलों की तरह प्यार करने लगा और मेरे साथ खुशी खुशी रिलेशनशिप में रहने लगा। अब वक्त गुजरने लगा और एक दिन कबीर और मैं कबीर के घर गए रात को और उसके घर के छत पर बैठे। माहौल बड़ा ही अच्छा था, हम दोनों साथ में थे। हम दोनों को फीलिंग्स आने लगी, वो भी जिस्मानी। हम एक दूसरे पर कंट्रोल नहीं कर पाए, प्यार इतना ज़्यादा था और अब तक हम फिज़िकल नहीं हुए थे। और वही वो रात थी, वो शाम थी जब हम पहली बार एक दूसरे के साथ एक दूसरे की बाहों में थे। उस रात हमने खूब एंजॉय किया और सब कुछ किया। सब कुछ हो जाने के बाद हम थोड़ी देर बैठे और फिर मैं घर आ गया। घर आके मुझे फिर कबीर के साथ बिताया वो खूबसूरत पल याद आने लगा और मैं सोचते सोचते उन पलों को कब सो गया पता नहीं चला। अब हम दोनों का रिश्ता दिन ब दिन और गहरा होता गया। हम रोज़ मिलते, बातें करते, मानो कि हस्बैंड वाइफ हो। सब कुछ बहुत प्यारा था। तभी एक दिन जगदीश का मेरे फ़ोन में मैसेज आया। वो कह रहा था कि कबीर और मैं उसे माफ़ कर दें और हमसे दोस्ती दोबारा करें, मतलब हम उनसे दोस्ती कर लें। मैंने कबीर को ये बात बताई, सारी बात बताई कि जगदीश ऐसा ऐसा कह रहा है। अब मेरे कहने पर जगदीश के साथ कबीर ने वापस दोस्ती कर ली। अब सब कुछ ठीक चल रहा था। मैंने भी माफ़ कर दिया था क्योंकि जगदीश को मैं हमेशा से एक बड़ा भाई मानता था और जानता हूँ कि उसने मेरे साथ गलत किया था, पर उसने वो देव के लिए किया। पर अब सब शॉर्टेड था। मेरे और कबीर के बीच अगर कोई लड़ाई हो जाती या तो हम एक दूसरे से रूठ जाते तो हम सॉल्यूशन के लिए जगदीश के पास ही जाते, उसी से बात कर लेते। जगदीश हम दोनों को समझा कर वापस साथ रहने के लिए मना लेता। कभी कभी तो कबीर जगदीश के साथ मजाक मस्ती करता और कहता कि मेरा और कबीर का रिश्ता टूट गया, हम दोनों अलग हो गए। जगदीश तब फिर मुझे कॉल करके कहता। तब मैं जगदीश को कहता कि कबीर आपके साथ मजाक कर रहे होंगे, हम तो साथ में ही हैं, हमारा रिश्ता भला क्यों टूटेगा। इस बात से जगदीश को बहुत गुस्सा आता और कबीर को खरी खोटी सुनाता। बहुत मज़ा आता था मुझे उन दोनों की इस लड़ाई को देख करके। फिर एक वक्त आया कि मैं और कबीर साथ में बैठे थे, सब कुछ अच्छा चल रहा था। तभी कबीर के फ़ोन में एक नोटिफिकेशन आया। नोटिफिकेशन की जो आवाज़ थी वो मैंने सुना हुआ था और सुनते ही मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। मुझे पता चल गया कि ये तो गे डेटिंग एप्लीकेशन का मैसेज है। मैंने कबीर से पूछा कि आप अभी भी गे डेटिंग एप्लीकेशन यूज़ करते हो? कबीर ने कहा कि हाँ। मैंने कबीर से फ़ोन लिया और देखने लगा, मगर कबीर ने फ़ोन वापस छीन लिया और कहा कि मैं एप्लीकेशन अभी डिलीट कर देता हूँ। मुझे एक सदमा लगा क्योंकि मुझे लगा था कि कबीर मुझे कभी चीट नहीं करेगा और उसने गे डेटिंग एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रखा था। मुझे रोना आ गया, मेरा दिल दुखा था। वो मुझे चीट कर रहा था और पकड़ा गया था, जबकि हम दोनों ने रिलेशनशिप से पहले ही, रिलेशनशिप में आने से पहले ही गे डेटिंग ऐप डिलीट करने को एक दूसरे से कहा था और एक दूसरे के अलावा किसी और को ना मिलने का वादा भी किया था। और मुझे दुख इस बात का हो रहा था कि कबीर ने वो वादा तोड़ दिया था। अब मैंने कबीर का फ़ोन लिया गुस्से से और कहा कि आपका फ़ोन आज मेरे पास रहेगा। कबीर ने कहा कि ठीक है, रख लो। मैं गुस्सा था कबीर से और गुस्से से फ़ोन को ले करके अपने घर आ गया बिना बात किए और कबीर का फ़ोन चेक करने लगा। अब सच कहूँ तो उस फ़ोन में मुझे कुछ भी नहीं मिला था। फिर मैंने स्नैपचैट में जाकर के देखा तो मैं हैरान हो गया। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। दरअसल कबीर ने स्नैपचैट में किसी और के साथ संबंध बनाते हुए फोटोज क्लिक किए हुए थे।
वो भी रिलेशनशिप में आने के बाद। सारा डेट था उसमें। मेरा दिल टूट गया था। निलय सर, सच बताऊं तो उस दिन मेरा प्यार पर से भरोसा उठ गया था। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं अब क्या करूं। बहुत सोचने पर मैंने फिर कबीर से अलग होने का फैसला किया, क्योंकि मुझे प्यार के बदले धोखा मिला था। दूसरे दिन जब हम मिले तो मैंने कबीर को उसका फ़ोन दे दिया और मैंने गुस्से से कहा कि कुछ कहना चाहोगे कबीर? तब कबीर ने कहा कि क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है, क्या कह रहे हो कि कहना चाहोगे, मेरी क्या गलती हो गई? मैंने कहा कि मैंने सब कुछ देख लिया है, तुम्हारे फ़ोन में स्नैपचैट में जो फ़ोटोज़ छुपा के तुमने रखी है वो सारी मैंने देख ली है। कबीर एकदम शॉक्ड हो गया, उसके चेहरे पे बारह बज गए थे। वो मुझसे झूठ बोलने लगा। उसने वो कहने लगा कि अरे वो तो पहले की हैं, जब हम रिलेशनशिप में नहीं थे तब की है। मैंने कहा कि झूठ मत बोलो, मैंने सारे डेट्स देखे हैं, सारे के सारे फ़ोटोज़ हमारे रिश्ते में आने की बात की है। कबीर, आपको शर्म नहीं आ रही, आप झूठ कैसे बोल सकते हो, आप किसी और से मिलने गए हो? फिर कबीर ने बोला कि हाँ, मुझसे गलती हो गई, मैं तुमको सब कुछ बताने वाला था लेकिन सही टाइम मिला नहीं। मुझे लगा था कि मैं तुम्हें खो दूंगा अगर सच बताऊंगा, मैं हिम्मत नहीं कर पा रहा था, पर ऐसा नहीं था कि मैं तुमसे छुपाना चाहता था। खैर, सिर्फ तुम्हारे खातिर कि तुम्हें खो ना दूं अब तक बात छुपाई, पर मैं जानता था आज नहीं कल ये सच सामने आ भी जाएगा। मेरे अंदर उस टाइम बहुत गुस्सा भरा पड़ा था। मैंने कबीर को कहा कि यहीं तक था हमारा रिश्ता, अब सब खत्म हो गया, मैं आगे नहीं निभा सकता, अब आप आज़ाद हो, अब जिससे मिलना है मिलो, जो करना है करो, अब से आप अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते। और मैं कबीर को अलविदा बोलते हुए घर आ गया। कबीर ने मुझे बहुत कॉल्स किए, मैसेजेस किए, पर मैंने कबीर को कोई रिप्लाई नहीं दिया, ना ही कॉल उठाया। मैं उस वक्त खुद को बहुत ही बदनसीब समझने लगा, क्योंकि मेरे प्यार, पहले प्यार अजय का साथ भी छूट गया था और अब जिससे मैंने दूसरी बार प्यार किया यानी कि कबीर, उसने भी मुझे धोखा दिया। अगले दिन जगदीश का कॉल आया। जगदीश ने कहा कि क्या हुआ है तुम दोनों के बीच? कबीर ने कॉल किया हुआ था मुझे और उसने मुझे बताया कि तुम दोनों के बीच कुछ तो हुआ है। वो कहते कहते रो पड़ा बस, और रोने रोते हुए उसने कहा कि मैं मर जाऊंगा। फिर मैंने जगदीश को सब कुछ बताया कि कबीर ने क्या किया मेरे साथ, मुझे धोखा दिया था। जगदीश को भी ये सुन करके कबीर के लिए बहुत गुस्सा आया।
मगर जगदीश ने कहा कि वो मरने को कह रहा था यार, तुम एक बार उससे बात कर लो और हो सके तो तुम दोनों शाम को मेरे घर के पास आना, मैं वहीं तुम दोनों से मिलूंगा। मैंने जगदीश को हमेशा एक बड़ा भाई माना था। उसके कहने पर मैंने कबीर को कॉल किया, जो कि मैं नहीं करने वाला था, और कहा कि आपने जगदीश को ऐसा बोला कि मैं मर जाऊंगा, जय के बिना नहीं जी पाऊंगा। कबीर ने हाँ कहा। उसने कहा मुझसे गलती हो गई। वो रो रहे थे, रोते हुए कहा कि मुझसे गलती हो गई और आगे कभी भी ऐसा कुछ नहीं करूंगा जिससे तुम्हें हर्ट हो। मैंने कहा कि जगदीश शाम को उसके घर के पास बुला रहा था, क्या तुम आओगे? कबीर ने कहा कि हाँ ज़रूर आऊँगा, बस तुम मुझे माफ़ कर दो। मैंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि हम दोनों को अब साथ में रहना चाहिए। फिर मैंने कॉल कट कर दिया और सोचने लगा कि कबीर से गलती हो गई होगी, क्योंकि हमारे रिलेशनशिप को चार मंथ हो गए थे और हम फिज़िकल सिर्फ और सिर्फ एक बार ही हुए थे। अब क्योंकि मुझे फ़िज़िकल में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहता था, मैं बस ऐसा पार्टनर चाहता था कि जिससे बात कर सकूं, मिल सकूं और समय बिता सकूं। फिर मुझे एहसास हुआ कि शायद मेरी इसी कमी या गलती की वजह से कबीर को किसी और के पास जाना पड़ा था। फिर शाम का टाइम हुआ, कबीर ने मेरे घर के पास आके मुझे कॉल किया। मैं गया भी और हम साथ में जगदीश के घर गए और वहाँ जाके जगदीश को सारी बात बताई। कबीर ने कहा कि मुझसे गलती हो गई थी उस टाइम, पर मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं आगे आगे आज के बाद कभी ऐसी कोई गलती नहीं करूँगा। तब जगदीश ने मुझे कहा कि जय कबीर को एक मौका दे ही सकता है तू, अगर तुझे तेरे भाई पे भरोसा है तो एक बार कबीर को मौका दे दे। मैंने बहुत सोचा, समय लिया, शांत रहा। फिर मैंने कहा कि मैं एक मौका दूंगा कबीर को, ज़रूर दूंगा, मगर मेरी कुछ कंडीशंस हैं। अगर कबीर उसे मानेगा तो मैं कबीर को एक मौका दूंगा। अब कबीर ने कहा तुम जो कहोगे मैं वो सब करूंगा, सब मानूंगा, बस बोलो। मैंने फिर कहा कि आप किसी और से नहीं मिलोगे मेरे अलावा, और अपने फ़ोन से सारे फ़ोटोज़ डिलीट करने पड़ेंगे जो किसी और के साथ संबंध बनाए हुए थे, जो आपने छुपा के रखे हैं। कुछ नंबर्स को भी डिलीट करने होंगे और फेसबुक पर जो आईडीज़ थी उसे ब्लॉक करने होंगे। कबीर ने सारे टर्म्स एंड कंडीशंस माने क्योंकि उसे पता था कि ये हमारे भलाई के लिए कह रहा है। कबीर बहुत खुश हुआ कि मैंने कबीर को एक मौका दिया, पर मेरे मन में एक डर था कि कबीर फिर से ऐसी गलती ना करे। मैंने जगदीश को कहा कि अगर दूसरी बार ऐसा हुआ तो फिर मैं कभी भी कबीर से कोई भी रिश्ता नहीं रखूँगा। जगदीश ने कहा कि अपने भाई पर भरोसा रख, अब से कबीर को कोई गलत काम नहीं करने दूंगा। और फिर खुशी खुशी रिश्ते में हम आगे आ गए और जगदीश को बाय करते हुए, thank you बोलते हुए घर चले गए।
क्योंकि जगदीश की वजह से कहीं ना कहीं हमारा रिश्ता फिर से जुड़ गया था। कबीर ने आते समय बहुत बार माफ़ी मांगी मुझसे और आगे ऐसी भूल ना करने का प्रॉमिस भी किया। उस समय मैंने कबीर को कहा कि जो हुआ उसे भूल जाते हैं और अपने प्यार की नई शुरुआत करते हैं। अब से हम दोनों एक दूसरे से सब कुछ शेयर करेंगे और एक दूसरे का हर एक मुसीबत में हर एक समय साथ देंगे। कबीर को ये सब सुनकर अच्छा लगा कि मैं पूरे दिल से कबीर को अपनाना चाहता हूँ। अब मैं और कबीर मेरे घर तक साथ आए। उसके बाद मैं घर चला गया और कबीर अपने घर। फिर हम दोनों ने कॉल पर बातें की और फिर सो गए। अब ऐसे ही मैं और कबीर मिलते रहते साथ में, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग्स हमारी बढ़ती गई और बहुत प्यार से रहने लगे। दोनों साथ में घूमने जाते, डिनर करने जाते, कोई फेस्टिवल होता तो साथ में सेलिब्रेट करते। कबीर मेरे लिए गिफ्ट्स भी लाते, कपड़े भी दिलाते। कबीर ने एक गले में पहनने के लॉकेट भी दिया जो आज तक मेरे गले से नहीं उतरता। जब हमारे रिश्ते को आठ महीने हुए तो मैंने सोचा कि कबीर को कोई अच्छा सा गिफ्ट दूं, पर समझ में नहीं आ रहा था कि क्या गिफ्ट दूं। मैंने सोचा कि मुझे कबीर को रिंग देनी चाहिए और मैं अच्छी सी चांदी की रिंग पसंद करके लाया और कबीर से कॉल पे कहा कि आपके लिए गिफ्ट लिया है, तो क्या हम मिल सकते हैं? कबीर सुन के खुश हुआ और कहा कि मैं आता हूँ थोड़ी देर में। फिर कबीर मुझे लेने आया। हम दोनों किसी अच्छी जगह पर गए और वहाँ जाके बैठे। कबीर ने कहा कि क्या लिया मेरे लिए गिफ्ट में? मैंने कबीर को कहा कि पहले आंखें बंद करो, और कबीर ने आंखें बंद करी तो मैंने रिंग निकाल के कबीर को दोबारा प्रपोज किया, घुटने के बल बैठकर। कबीर को आंखें खोलने को कहा। कबीर ने आंखें खोली तो मैंने कहा, happy eight months of me and your relationship and I love you my जान। कबीर के आंखों में आंसू आ गए। कबीर ने भी मुझे I love you to जान बोल के मुझे बाहों में ले लिया। अब मैंने कबीर को रिंग पहनाई और किस किया और हमारी सारी बातें याद करने लगे जो अब तक हम दोनों के बीच हमने बिताया था, जो कि बहुत अच्छा लग रहा था। हम छोटी छोटी बातें याद दिला रहे थे जिसे सोच सोच कर हमारे चेहरे पर खुशी आ रही थी। फिर हम घर गए। कुछ दिन बाद कबीर ने मेरे लिए रिंग ली और मुझे मिलने के बाद मुझे रिंग पहनाई। वो पल मेरे लिए काफ़ी स्पेशल था क्योंकि पहली बार किसी ने मुझे रिंग दी थी। मुझे बहुत अच्छा लगा था। अब हमारा प्यार हम दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। प्यार का जो एहसास मुझे कबीर से मिला वो शायद मैं कभी कभी भी भुला नहीं। कबीर ने मेरे खातिर अपना जॉब छोड़कर मेरे साथ मेरे कंपनी में काम करने को आ गया। हम दोनों अब दो महीनों से साथ में ही हैं, एक ही कंपनी में जॉब करते हैं और एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं। मुझे मेरा लाइफ पार्टनर मिल चुका है सर, और मैं उनके साथ बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत लड़ते हैं, झगड़ते हैं, मगर हमारा प्यार कभी भी कम नहीं हुआ।
उल्टा हमारा प्यार बढ़ता गया। कबीर जैसा पार्टनर मुझे कहीं नहीं मिलता। मैं खुशनसीब हूँ कि कबीर मेरे हैं और मैं कबीर का। हमारे रिलेशनशिप को टेन मंथ्स हुए हैं और मैं भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ कि आगे भी हम दोनों साथ में ही रहें और हमारा प्यार ऐसे ही बढ़ता रहे। तो मेरी कहानी, मेरी रियल लाइफ की कहानी यहीं ख़त्म होती है Nilay sir. And really wow Jay, बहुत प्यारी, बहुत खूबसूरत लव स्टोरी है आप दोनों की। मैं आपके और कबीर के उज्जवल भविष्य और हमेशा आप दोनों साथ रहे यही कामना करता हूँ। हर इंसान को अपना सच्चा प्यार मिले यही दुआ करता हूँ। दोस्तों, जय की स्टोरी में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आए, लेकिन फाइनली जय को उसका सच्चा प्यार मिल गया कबीर के रूप में। जय ने अपने प्यार को मौका दिया और आज सारी पुरानी बातों को भुलाकर वो दोनों एक साथ हैं। तो जय की स्टोरी तो ख़त्म होती है और इस कहानी से आप बहुत कुछ सीखे होंगे, मैं यही उम्मीद करता हूँ। हम फिर हाजिर होंगे एक नई लव स्टोरी के साथ जो किसी सच्ची घटना पर आधारित ज़रूर होगी। आज के लिए तो दोस्तों बस इतना ही। Thanks for listening, have a good day, love is love. And हाँ, स्टोरी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स में अपना प्यार दीजिए। आज के लिए तो बस इतना ही। Have a good day, love is love. Nilay का ढेर सारा प्यार।